इसमें भाई एक चीज चेंज कर लेना मेरे कहने से, टू सिर्फ और सिर्फ एक फर्क है जो इसको मेन तो भाई सबसे बड़ा चेंज क्या आया है, पार्ट ना ऐड नहीं हो पाता था बिल्कुल भी, आप भी लगवा सकते हो पर उसका कनेक्शन सिर्फ फ्यूज बॉक्स से देना। दूसरा चेंज क्या है, अब बाहर का चेंजेस तो भाई मैंने आपको दिखा दिया, गाड़ी के अंदर क्या चेंज किया महिंद्रा ने। अब आ जाते हैं भाई फाइनल वर्डिक्ट के ऊपर, क्या Z8 select अब वाकई में ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बन गया है। हेलो जी, welcome back to channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे और फुल मजे में लाइफ को एंजॉय कर रहे होगे। भाई आपको ना बहुत ज्यादा दुख हुआ होगा जब scorpioN के Z6 variant के अंदर से काफी फीचर्स भाई हटा दिए गए थे, लेकिन अब उससे ज्यादा खुशी आपको होने वाली है इस वेरिएंट को देख के। अब जब भी कोई गाड़ी भाई मार्केट में आती है ना, बंदा ये देखता है यार टॉप मॉडल में क्या आ रहा है, लोअर वेरिएंट में क्या आ रहा है, मिड में क्या आ रहा है। लेकिन एक ऐसा वेरिएंट होता है जिसको हम बोलते हैं VFM, value for money variant. Value for money जो वेरिएंट था scorpioN का, वो था पहले Z6, जिसको फोर बाय फोर नहीं लेना होता था। लेकिन अब जो वैल्यू फॉर मनी मॉडल बनने जा रहा है या बन चुका है, वो तो आपको इस वीडियो में पता लग ही जाएगा। तो पेश है भाई scorpioN का नया Z8 select variant. बाहर से अगर आप इस गाड़ी को देखोगे ना तो लगभग लगभग भाई आपको ये टॉप मॉडल वाली ही फील देने वाला है। फील क्या भाई लगी रही है जो गाड़ी के अंदर चेंजेस करे हैं महिंद्रा ने। और भाई पहले तो मैं कहता था कि हाँ महिंद्रा अच्छे से वेरिएंट्स नहीं बनाता, लेकिन भाई समय के साथ साथ महिंद्रा ने भी भाई लय पकड़ ली है। वेरिएंट कैसे बनाने हैं, क्या प्राइसिंग रखनी है, कैसे कस्टमर को अट्रैक्ट करना है, वो सारी चीजें। फ्रंट से देखो इस गाड़ी को, ये जो लुक आ रही है गाड़ी की, ये भाई एज it is जो आपको Z8, Z8L के अंदर मिलती है बिल्कुल सेम है भाई। Z6 जो वेरिएंट आता था उसमें भाई आपको यहाँ पे क्रोम नहीं मिलता था। ये सिक्स स्लॉट होती है ना, छह लाइनें होती हैं, ये भी आपको भाई सिल्वर में मिलती थी। मेन तो भाई सबसे बड़ा चेंज क्या आया है, ये देखो हेडलाइट्स, फॉग लैंप। Z6 के अंदर भाई आपको नॉर्मल वाली लाइट्स मिलती थी, मल्टी रिफ्लेक्टर, लेकिन इसके अंदर भाई आपको सिक्वेंशियल इंडिकेटर मिलेगा with follow me home lamp वाला फीचर भी आपको मिलेगा। ये आपको प्रोजेक्टर मिलेगा, ये आपको एलईडी के अंदर मिलेगा। प्लस साथ ही साथ भाई आपको फॉग लैंप विद डीआरएल भी कंपनी फिटेड मिल रहा है। जैसे आप गाड़ी को अनलॉक करोगे, जैसे सेम आपकी टॉप एंड मॉडल होता है, सेम एज इट इज ये जब आप गाड़ी को अनलॉक करते हैं तो ये लाइट इसकी ब्लिंक करती है। सिर्फ और सिर्फ एक फर्क है जो इसको Z8L से डिफरेंशिएट करता है, वो है इसका फ्रंट कैमरा। फ्रंट कैमरे की भाई क्वालिटी इतनी कुछ खास भी नहीं है, सेंसर्स भी नहीं मिलेंगे, वो आपको Z8L में मिलते हैं, Z8 में नहीं थे। मेन जो इस गाड़ी का भाई रहेगा ना कंपैरिजन, और जो मेन इस गाड़ी को बनाया गया है वो Z6 के ऊपर बनाया गया है कि भाई जो लोगों को Z6 चाहिए थी उसके अंदर कुछ जो ऐड वो करवाते थे, मार्केट एक्सेसरी बोल लो, जो लगवानी पड़ती थी, वो चीजें महिंद्रा ने आपको साथ में ही दे दी। ओवर स्किड प्लेट भी आपको सैटिन सिल्वर फिनिश में मिलेगी, बाकी गाड़ी एज इट इज सेम है। तो ये तो बात होगी गाड़ी के फ्रंट लुक्स की, फ्रंट में ये चेंज किया है महिंद्रा ने। अब आ जाते हैं साइड लुक पे, तो भाई यहाँ पे अब आपको 17 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं। टायर प्रोफाइल रहेगी 245 65 R 17। ऐसी बात नहीं है भाई कि 17 इंच का जो ये व्हील है ये भाई कुछ दबा दबा लगता है, नहीं। सामने ये गाड़ी खड़ी है 18 इंच की, 18 इंच में भी थोड़ा सा देखो एक इंच फर्क पड़ जाता है, लेकिन जो इसका हब है उसको बड़ा कर दिया गया है। ये देखो इसमें जो ये है ये चीज़ें छोटी हैं, हालांकि 139 PCD है भाई scorpioN की, बिल्कुल ही अलग है जो एक्स वी फाइव डब्ल्यू कहती थी। तो ये जो गैप है ना आपका, जो एलोय का डिजाइन दिखता है, ये 17 और 18 इंच में ना लगभग बराबर ही दिखता है। इसमें भाई एक चीज़ चेंज कर लेना मेरे कहने से, 245 65 17 है ना, 265 65 R 17 डाल देना, ऑल टेरेन टायर, मज़ा आ जाएगा आपको। हाँ, फोर बाय फोर में नहीं मिलती है ये गाड़ी आपको, क्योंकि वो तो आपको Z8 से ही स्टार्ट होता है फोर बाय फोर, लेकिन जो इंजन की पावर है वो आपको भाई वही वाली मिलेगी जो आपको अपर वेरिएंट से मिलती है, जो Z4 ऑटोमेटिक या Z4 फोर बाय फोर से स्टार्ट होती है। तो पावर एस डी सेम है, one seventy two B H P, four hundred का टॉर्क। साइड में आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको ओ आर वी एम मिलेंगे विद टर्न इंडिकेटर्स, एंड ये जो ओ आर वी एम है ये भाई इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड है, फोल्डेबल नहीं है, फोल्डेबल नहीं मिलेंगे आपको, हाथ से ही फोल्ड करने पड़ेंगे। बॉडी कलर डोर हैंडल्स आ जाते हैं, Z6 के अंदर बॉडी कलर डोर हैंडल नहीं आते थे। एक चीज़ और अच्छी करिए, जिन लोगों को थोड़ा सा क्रोम पसंद है गाड़ी में, तो भाई आपको क्रोम की बीडिंग कंपनी से ही लग के आ रही है। कि ये डोर वाली बीडिंग जो है ये तो आप बाद में भी लगवा सकते हो, चेंज करा सकते हो, लेकिन जो ये वाला पार्ट होता था भाई, ये वाला पार्ट ना ऐड नहीं हो पाता था बिल्कुल भी। ये वाला तो भाई ऊपर से चिपकाना पड़ता था, तो उसमें वो फील नहीं आती थी। तो ये एक कंपनी फिटेड आ जाए जिसको क्रोम पसंद है तो उसके लिए तो भाई बहुत अच्छी चीज़ है। उसके अलावा ये चीज़ें Z6 में भी थी, फुटस्टेप Z6 में भी हमारे को मिलता था, तो ये सारी चीज़ें कंपनी ने एज इट इज़ सेम रखी हैं। रूफ रेल्स कहें तो रूफ रेल्स भी आपको टॉप एंड मॉडल वाली ही मिल रही है। गाड़ी के रियर में बड़ा चेंज किया है भाई, अब आपको यहाँ पे मिलता है बैक कैमरा। जितने भी नए वेरिएंट्स आ रहे हैं उनके अंदर भाई महिंद्रा ने दो पार्किंग सेंसर कर दिए, पहले चार आते थे, इन दो की ही काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है। तो हम खोलें तो भाई यहाँ पे भी काफ़ी चेंज किया है। ये चेंज हालांकि पहले हो गया था scorpio n के अंदर, इसके में, तो मैं आपको एक बार सीट उठा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे ना अब आपको ट्रे दे दी गई है, जो जितना भी टूल था वो सारा यहाँ पे सेट कर दिया है। पहले एक अलग से एक बैग बना रखा था, उसको यहाँ रखते थे। लगेज थोड़ा सा कम हो गया, थोड़ा सा डाउन रहता था तो कुछ सीट के नीचे सामान आ जाता था, लेकिन ये अच्छा लग रहा है यार, साफ सुथरा, क्लीन, नीट एंड क्लीन। 12 वोल्ट भी सिर्फ आपको यहाँ पीछे दिया गया है भाई, आगे नहीं दिया महिंद्रा ने। अब तो यार दे देना चाहिए था वैसे एक 12 वोल्ट आगे भी, खैर चलो कोई बात नहीं, नहीं दिया तो हम लगवा लेंगे। मैंने अपनी scorpioN के अंदर लगवा रखा है तो आप भी लगवा सकते हो, पर उसका कनेक्शन सिर्फ फ्यूज़ बॉक्स से देना। दूसरा चेंज क्या है कि यहाँ पे अब आपको क्रोम मिलता है।
तो आउटलुक की अगर आप बात करें, लुक्स की अगर आप बात करें ना, तो भाई कंपनी ने ना इसको बिल्कुल बाहर से Z8L ही बना रखा है। कोई देखने में चलने में बंदा नहीं बता सकता कि ये गाड़ी Z8 select है, मतलब ये सिलेक्ट मतलब सिलेक्टेड लोगों के लिए है। अब सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर भाई खाली आपको फ्रंट में नहीं मिलते, वो आपको रियर में भी मिलते हैं। अब बाहर का चेंजेस तो भाई मैंने आपको दिखा दिया, गाड़ी के अंदर क्या चेंज किया महिंद्रा ने तो वो आपको दिखाते हैं। जैसे ही आप गाड़ी के अंदर आओगे, देखो सीट पे हाथ रखोगे, आपको अब यहाँ पे लेदरेट अपहोल्स्ट्री मिलती है भाई, जो आपको टॉप एंड वेरिएंट के अंदर मिलती थी। साथ ही साथ जो स्टीयरिंग व्हील है वो भी अब आपको यहाँ पे लेदर रैप मिलता है, मतलब ये भी आप कह सकते हो कि आपको टॉप एंड मॉडल वाला ही मिलता है। और आपको चाबी भी दिखाई देता हूँ, चाबी में तो महिंद्रा भाई कोई चेंज नहीं करता है, सारे ही मॉडल सारे ही वेरिएंट्स जितने भी हैं सबके अंदर भाई यही चाबी मिलती है। हालांकि दूसरी जो चाबी है वो आपको डमी मिलेगी। पुश स्टार्ट नहीं ऐड किया है, जब पुश स्टार्ट ऐड कर देंगे तो भाई Z8 variant हो जाएगा ना, तो पुश स्टार्ट नहीं ऐड किया है, चाबी लगानी है। ये वाला जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है भाई ये आपका Z6 से स्टार्ट हो जाता था, लेकिन आपको पता है Z6 के अंदर से भाई अब एड्रीनॉक्स वगैरह हटा दिया था, क्योंकि भाई Z8 select जो बनाना था भाई यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो अपने MID को। सेम आपको भाई अब टॉप एंड वेरिएंट वाला ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पे मिलेगा। प्लस इसी वेरिएंट से भाई आपको ड्राइव मोड्स भी मिलने स्टार्ट होते हैं। देखो वहाँ पे जैप लिखा हुआ है एंड ये चेंज कैसे होते हैं, ये ड्राइव मोड पे हमने टैप किया तो वहाँ जाके आप अपना चेंज कर सकते हो। Hill descent control, traction control, auto start stop, SOS, ये सारे भाई चीज़ें आपको Z8 select के अंदर मिलेंगी। जो आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो भी भाई अब आपको टॉप मॉडल वाला ही मिलेगा। वही 8 इंच की भाई इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलेगी जिसके अंदर आपको Android Auto, Apple CarPlay wirelessly मिलेगा। स्पीकर आपको नहीं मिलेगा, वो आपको Z8L के अंदर ही मिलता है। लेकिन फिर मैं वही कहूँगा कि इस वेरिएंट को भाई बनाया गया है वो Z6 variant के ऊपर बनाया गया है कि Z6 variant के अंदर जो बड़ी बड़ी मतलब ऐसी चीज़ें थी, एक्सेसरी आप काउंट कर सकते हो कि जैसे फोग लैंप हो गया, अलॉय व्हील्स हो गया, लेदरेट सीट कवर्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें ना कस्टमर बाहर से लगवाता था, तो महिंद्रा ने ना वो आपको कंपनी से ही करके दे दी है। तो एसी कंट्रोल है वो आपको मैनुअली ही मिलेंगे, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें एज it is ही रहेंगी। यहाँ पे आपको क्रोम भी मिलेगा, ये भी सिल्वर फिनिश मिलेगा, प्लस यहाँ पे भी लेदर टच मिलेगा आपको, सॉफ्ट लेदर यहाँ पे मिलेगा। और सेफ्टी की बात करें, air bag, ABS, EBD, brake assist, hill assist control, hill descent control, जितने भी ये सारे सेफ्टी फीचर्स होते हैं ये सारे आपको Z8 select के अंदर एज ए स्टैंडर्ड मिलेंगे। प्लस साथ ही साथ आपको इस गाड़ी के अंदर 6 एयर बैग्स भी मिलेंगे। Z6 के अंदर आपको भाई 2 एयर बैग मिलते थे, लेकिन Z8 select से आपको इस गाड़ी के अंदर 6 एयर बैग्स मिलेंगे। तो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से भाई बहुत अच्छी बात है। कंफर्ट की बात करें तो भाई scorpioN के अंदर भाई जो लैडर ऑन फ्रेम होने के बावजूद इतना कंफर्ट है भाई। और बॉडी रोल, मैं मेरे पास खुद scorpioN है और मैंने भाई उस गाड़ी को 180, एक सौ पचासी तक खूब भगाया है, उस गाड़ी के अंदर बॉडी रोल नहीं है भाई। इतनी बड़ी गाड़ी है, उस हिसाब से उसकी ड्राइव ना बहुत ही मज़ेदार है। प्लस अभी भाई आपको दो कप होल्डर्स मिलेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा सिल्वर फिनिश मिलेगा एंड यहाँ पे आपको मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों का ही ऑप्शन मिलेगा। फोर बाय फोर का ऑप्शन नहीं दिया गया है Z8 select के अंदर, वो आपको सिर्फ Z8 से ही मिलेगा या फिर आपको Z4 लेना पड़ेगा अगर आपको फोर बाय फोर लेना है तो।
यहाँ पे भाई आपको दो यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं, एक फास्ट चार्जिंग है, एक आपका नॉर्मल, अगर मान लो आपको वायर्ड कनेक्ट करना है अपना एंड्रॉइड ऑटो कार प्ले तो आप उससे कर सकते हैं। एक टाइप सी भी दे देते यार, एंड एक यहाँ पे 12 वोल्ट भी दे देते।
एंड ये रहा आर्मरेस्ट, सॉफ्ट टच आर्मरेस्ट मिलेगा आपको यहाँ पे विद छोटी सी स्टोरेज। स्टोरेज इतनी खास बड़ी नहीं है, आप अपना वॉलेट और एक सनग्लास होल्डर जो होता है अपना केस वही डाल सकते हो। मैनुअल IRVM रहेगा, यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर मिलेगा, लाइट्स वाइट लाइट, भाई इनकी रोशनी काफ़ी तेज है। सनरूफ तो हमें Z6 में भी मिलती थी एंड इसमें भी मिल रही है, काफ़ी बड़ी सनरूफ है। एक बार ओपन करके भी मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो वन टच है, आप इसको आराम से खोल के आनंद ले सकते हैं जब आप पहाड़ों पे जाएंगे तो। तो वन टच से ही भाई अपना बंद हो जाएगी। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिलेगा एंड को पैसेंजर साइड पे आपको वैनिटी मिरर मिलेगा प्लस लाइट के साथ मिलेगा। ये अच्छी चीज़ है भाई कि आपको विद लाइट दिया गया है। एंड जो स्टेयरिंग है उसमें आपको भाई खाली टिल्ट का ऑप्शन मिलेगा, वो तो जितने भी scorpioN है सबके अंदर टिल्ट ही मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। एंड लाइट्स आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक नहीं मिलेंगी, वो भी आपको अपर वेरिएंट से मिलेंगी। देखा जाए तो भाई कम से कम मेरे ख्याल से 10-15 फीचर्स ऐड कर दिए हैं भाई महिंद्रा ने अपनी स्पेशल वेरिएंट के अंदर। अब एक बार रियर सीट पे चलते हैं, रियर सीट का भी कंफर्ट आपको दिखाते हैं। मैं जो सीट है वो अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेता हूँ, मेरी हाइट 6 फीट है तो मेरे अकॉर्डिंग सेट हो गया। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे। तो आपको बताना ही भूल गया भाई, इनमें भी चेंज किया है। यहाँ देखो आपको सॉफ्ट कुशनिंग मिलती है, काफ़ी अच्छी है यार, हाँ ठीक है। एंड ये ऑल पियानो ब्लैक कर दिया है, स्विचेस भी आपको पियानो ब्लैक मिलेंगे। ये तो Z6 में भी आता है सिल्वर, लेकिन जो ये है ये आपको सिल्वर नहीं मिलता था, तो ये ऐड किया गया है। एंड प्लस आपको इस गाड़ी के अंदर 4 स्पीकर्स मिलते हैं। एंड यहाँ पे आपको इसके ट्विटर की प्लेसमेंट दी गई है। इधर कोई स्विच नहीं दिया गया है, यहाँ बस आपको हेडलाइट लेवलर ही मिलेगा, दैट्स इट. अब चलते हैं गाड़ी की रियर सीट पे। रियर में दिखाते हैं कि क्या कुछ बदलाव किया है महिंद्रा ने रियर में। तो भाई इन एंड आउट बहुत ईजी है भाई गाड़ी का। रियर में भाई आपको ड्राइवर्स एंड को ड्राइवर दोनों साइड ही सीट बैक पॉकेट्स मिलती हैं। यहाँ पे आपको एसी वेंट्स दिए गए हैं, एक टाइप सी पोर्ट दिया गया है एंड जो एसी है उसका कंट्रोल अलग से दिया गया है। एक चीज़ आपको यहाँ मेंशन कर देता हूँ मैं, जो इसका रियर एसी है उसके अंदर आप थर्मोस्टेट कंट्रोल नहीं कर सकते, ये सिर्फ आपको ठंडा ही करेगा। एंड सेंटर में आपको लाइट दी गई है, एक लाइट आपको आगे मिलती है। थर्ड रो वाले बंदों को भी भाई यहाँ पे लाइट का ऑप्शन दिया गया है, रीडिंग लैंप यहाँ पे भी मिलते हैं। वाला बंदा कैसे जाएगा भाई, ए, कुछ नहीं करना,
ये गया भाई, वन टच किया आपने डाउन, यहाँ से पैर रखो और दूसरा सीधा पीछे। यहाँ पे आपको एक ग्रैब हैंडल दिया गया, यहाँ पे आप अपना चाहे तो फ़ोन भी रख सकते हैं, फ़ोन रखने के काम आएगा जो थर्ड रो में बैठेंगे। हालांकि थर्ड रो में जो बंदा बैठेगा भाई उसकी हाइट साढ़े पाँच फुट ही होनी चाहिए, या फिर भाई बच्चे ही बैठ पाएंगे, क्योंकि मेरे जैसा छः फुट की हाइट का बंदा भाई हट्टा कट्टा वो थर्ड रो में ज़्यादा लंबे समय तक फिट नहीं हो सकता। बैठूंगा तो अकेला ही बैठ सकता हूँ, वो भी ज़्यादा लंबे सफ़र के लिए नहीं बैठ सकता, छोटे मोटे सफ़र के लिए चलेगा। यहाँ पे भाई आपको आर्मरेस्ट मिलता है विद टू कप होल्डर्स, लेकिन ये थोड़ा छोटा है भाई एज़ कंपेयर टू कार, और जब हम यहाँ हाथ रखते हैं ना तो ये चुभता है, तो ये थोड़ा सा महिंद्रा को चेंज करना चाहिए कि इसको या तो कुछ ऐसे करके आर्मरेस्ट थोड़ा बढ़ा के, लेकिन सिक्सटी फोर्टी स्पीड, चलो ठीक है यार, डायमेंशंस पे भी काफ़ी चीज़ें डिपेंड करती हैं। हम गाड़ी के अंदर कमियां तो निकाल देते हैं, लेकिन भाई जब गाड़ी को डिज़ाइन करते हैं उनकी मेहनत कितनी लगती है ये तो है ही भाई, पर ठीक है नो डाउट, पर ठीक है यार कुछ चीज़ों में तो फिर वो हम कहते हैं ना चलता है। इसको कर देते हैं बंद। यहाँ पे आपको एक छोटा सा हेडरेस्ट मिलता है क्योंकि बीच में अगर बच्चा बैठता है तो। बाकी तीन बंदे भाई इसमें आराम से यहाँ पे बैठ सकते हैं। एंड भाई ये देखो ऐसे करके, एंड जो सी टनल है वो भी भाई ज़्यादा ऊंची नहीं है, हम्प जो है, एंड मैं आराम से यहाँ बैठूंगा। थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा है भाई गाड़ी, थाई सपोर्ट नहीं सपोर्ट, ये तो खाली बैक काफ़ी पीछे कर रखी है अभी, तो बढ़िया भाई फर्स्ट क्लास है। तो महिंद्रा ने भाई क्या क्या फीचर्स आपको ऐड ऑन करके दिए हैं ओवर द Z6, ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन फीचर्स तो दे दिए, प्राइस कितना बढ़ा है ये भी तो डिपेंड करता है ना। अब क्या पता भाई फीचर्स दिए हो पचास हज़ार के, प्राइस बढ़ा दिया हो एक लाख का, तो ऐसा नहीं किया है भाई महिंद्रा ने। अगर आप इस गाड़ी को कंपेयर करते हो manual to manual, automatic to automatic, अगर आप मैनुअल से डीजल से कंपेयर करें, पेट्रोल तो पहले Z6 के अंदर आता ही नहीं था, तो Z6 वालों में जो पेट्रोल लेना चाहते थे वो बंदे अब अपना Z8 select को ले सकते हैं। अब प्राइस डिफरेंशिएट की बात करें तो जो मैनुअल है उसमें जो डिफरेंस आता है वो तकरीबन आता है एक लाख चालीस हजार रुपए का। और अगर हम कंपेयर करते हैं ऑटोमेटिक को ऑटोमेटिक से, एक हम ऑटोमेटिक ले रहे हैं Z6 और एक हम ऑटोमेटिक ले रहे हैं Z8 select diesel की, उसमें जो प्राइस डिफरेंस है वो साठ से सत्तर हजार रुपए का है। एक्स शोरूम तो वो सिर्फ इक्यावन हजार ही है, लेकिन जब गाड़ी ऑन रोड आती है तो साठ सत्तर हजार तक पहुंच जाता है। और जो इसकी एक्स शोरूम है, जो अगर आप Z8 select का Petrol Manual लेते हो तो वो सोलह लाख निन्यानवे हजार यानी सत्रह लाख रुपए का है। सत्रह लाख के ऊपर भाई आप मान के चलो लाख डेढ़ लाख रुपए ऊपर लगेगा हरियाणा में, साढ़े अठारह के राउंड आपको ऑन रोड पड़ेगी। प्राइस डिफरेंशिएट मैंने बता दिया, बाकी जो प्राइस है वो मैं भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। अब आ जाते हैं भाई फाइनल वर्डिक्ट के ऊपर, क्या Z8 select अब वाकई में ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बन गया है? तो जी हाँ भाई, जो फीचर्स जो प्राइस महिंद्रा ने इसका रखा है उसके अकॉर्डिंग तो भाई ये बिल्कुल बन गया है। क्योंकि अगर आप कैलकुलेट भी करके देखते हो तो सिंपल सी बात है भाई, अगर एलॉयज़ की ही बात कर ले, क्योंकि Z6 के अंदर हमको एलॉयज़ नहीं मिलते, तो एलॉयज़ को मान के चलो कि साठ एक हज़ार के तो आपके एलॉयज़ हो जाते हैं। उसके बाद गाड़ी की हेडलाइट्स हो जाती है, इनको मिला के ही भाई लाख रुपए के आसपास पहुंच जाता है। आपके भाई फॉग लैंप आ जाते हैं, ग्रिल आ जाती है, फिर आपकी यहाँ पे क्रोम बीडिंग आ जाती है, ये तो चलो हम लगा लेंगे, बाकी नहीं लग पाएगी। जो आपके डोर पैड्स हैं गाड़ी के ये आ जाते हैं। और सबसे मेन भाई
गाड़ी के अंदर आपको छः एयर बैग्स मिलते हैं, तो ये तो भाई हम बाद में लगवा ही नहीं सकते। बैक कैमरा हो गया और भी बहुत सारे लेदर स्टीयरिंग हो गया, लेदर सीट्स हो गई। तो जिस हिसाब से भाई महिंद्रा ने इसके अंदर फीचर्स दिए हैं उस हिसाब से प्राइस ये भाई अपना पूरा जस्टिफाई करती है। ये जो वेरिएंट है भाई ये अकेला अब अपने ही सेगमेंट को नहीं खाएगा, ये दूसरे सेगमेंट को भी खाएगा भाई। सेल्टोस को डर हो जाएगा, क्रेटा को डर हो जाएगा, अल्काज़ार को डर होगा, इवन महिंद्रा की X U V seven double O की सेल्स पे ही फर्क पड़ सकता है, अपने ही परिवार को भाई डर हो सकता है अब, और टाटा की हैरियर को भी फर्क पड़ेगा। उस हिसाब से गाड़ी खाली वी एफ एम नहीं है, एम वी एफ एम है, most value for money variant बन गई है भाई ये गाड़ी। मेरा तो भाई यही वर्डिक्ट है, अगर आपको भाई फोर बाय फोर की रिक्वायरमेंट नहीं है तो भाई आप इस गाड़ी को देखो, 20-22 लाख के बजट के अंदर भाई बहुत ही बेहतरीन गाड़ी है, बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन गाड़ी है। एक चीज़ और बताता हूँ कि आपको पेट्रोल लेनी है, डीजल लेनी है, आपकी मंथली रनिंग 2000 किलोमीटर से कम है तो you should go with the petrol. और अगर आप 2000 किलोमीटर से ज़्यादा चलाते हैं, सिटी की रनिंग, हाईवे की रनिंग ज़्यादा है, तो आप इसके ऑटोमेटिक भले जाओ, क्योंकि ऑटोमेटिक में और मैनुअल में ना ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, अब तो सिर्फ 1 लाख का ही फ़र्क है। तो ये थी भाई नई Z8 select Scorpio N, बड़ा ही प्यारा कलर है। हाँ, और कलर की बात तो हमने करी ही नहीं भाई, हाँ नया कलर भी तो आया ना इसके साथ। ये कलर भाई X U V seven double O से ज़्यादा scorpio n के ऊपर फब रहा है भाई, मतलब उस गाड़ी में तो ठीक है आया था नया कलर, लेकिन scorpioN के ऊपर भाई ये कुछ ज़्यादा ही फब रहा है। मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। आप बताना कि आपको ये कलर और ये वेरिएंट कैसा लगा भाई scorpio n का। मैंने तो भाई इसको पूरे टेन ऑन टेन दे दिए। ऐसा नहीं कि मेरे पास scorpioN है भाई, वाकई में ये गाड़ी टेन ऑन टेन डिजर्व करती है, स्पेशली दिस वेरिएंट. मिलेंगे अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till the Baba take care and live the life to fullest. अगर आपको भाई महिंद्रा की गाड़ियों पे चाहिए best deal, do visit DM Mahindra Gurgaon. Number मैंने उनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, तो आप उनसे कॉन्टैक्ट करके बेस्ट डील ले सकते हैं गाड़ियों के ऊपर। Till the Baba take care and live the life to fullest. Bye bye.